भीगे अखरोट को नियमित खाने से सेहत को ढेरों लाभ मिलते हैं। आइए जानते हैं इस वीडियो में भीगे अखरोट खाने के स्वास्थ्य लाभ क्या है। सुपर फूड अखरोट सेहत के लिए बेहद फायदेमंद माना जाता है। यह खाने में जितना फायदेमंद उतना ही गुणी भी होता है। इसको लोग कई तरह से खाते हैं। वैसे तो इसको आप किसी भी तरह से खा सकते हैं, लेकिन यदि आप इसको भिगोकर खाते हैं तो सेहत को दो गुना लाभ हो सकता है। दरअसल अखरोट में नेचुरल कंपाउंड मौजूद होते हैं। ये कंपाउंड एंजाइम एक्टिविटी को रोकने का काम करते हैं। ऐसे में यदि आप अखरोट को भिगोकर खाते हैं तो इन कंपाउंड्स को बेअसर करने में मदद मिलती है। इसके अलावा वो एंजाइम टूट जाएंगे जो पाचन क्रिया में रुकावट पैदा करते हैं। अब सवाल है कि भीगे अखरोट क्यों खाना चाहिए, कौन सी परेशानियों से छुटकारा मिल सकता है, शरीर में किन पोषक तत्वों की होती है पूर्ति। इन सभी सवालों के बारे में बताने से पहले इस वीडियो को लाइक शेयर करें और अगर आप नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। सूखे मेवे भिगोकर खाने की हमारी पुरानी परंपरा रही है। इसमें अखरोट को बेहद खास माना गया है। भीगे अखरोट को नियमित खाने से सेहत को ढेरों लाभ मिलते हैं। नंबर एक, दिल को हेल्दी रखे। अखरोट सेहत के लिए बेहद फायदेमंद माना जाता है। हालांकि इसको भिगोकर खाना अधिक फायदेमंद होता है। इसके नियमित सेवन से शरीर में खराब कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करने में मदद मिलती है। दरअसल अखरोट में मौजूद पोषक तत्व ब्लड वेसल्स की कार्यक्षमता में सुधार करने में असरदार है। नंबर दो, पाचन तंत्र सुधारे। अखरोट कैलोरी का अच्छा स्रोत होता है। ऐसे में इसके नियमित सेवन से बॉडी के वेट मैनेजमेंट में मिलती है। बता दें कि अखरोट प्रोटीन, हेल्दी फैट और फाइबर से भरपूर होने की वजह से यह सेहत के लिए काफी फायदेमंद हो सकता है। यदि आप भीगे अखरोट का सेवन करते हैं तो पाचन शक्ति को बढ़ावा मिलेगा, जिससे पाचन तंत्र दुरुस्त होगा। नंबर तीन, शरीर को रखे फिट। सुपर फूड में शुमार अखरोट शरीर की कई परेशानियों को दूर करने की क्षमता रखता है, खास तौर पर शरीर को फिट बनाए रखने में। दरअसल यदि आप भीगे हुए अखरोट का सेवन करते हैं तो इससे न केवल एनर्जी बढ़ती है बल्कि फिटनेस और वेलबींग को बनाए रखने में भी मदद मिल सकती है। नंबर चार, हड्डियों को स्ट्रांग बनाए। अखरोट का सेवन हड्डियों के लिए भी फायदेमंद माना जाता है। एक्सपर्ट इसको जोड़ों आदि के दर्द में भी खाने की सलाह देते हैं। बता दें कि अखरोट में मौजूद पोषक तत्व हड्डियों को लंबे समय तक क्रियाशील बनाए रखते हैं। इसके अलावा यदि कोई जोड़ों आदि के दर्द से भी परेशान है तो उनका भी इसका सेवन करना चाहिए। नंबर पांच, एलर्जी से दिलाए राहत। अखरोट का सेवन शरीर की एलर्जी दूर करने में भी किया जा सकता है, लेकिन इसके खाने का तरीका बदलना अधिक फायदेमंद रहेगा।
बता दें कि ड्राई अखरोट को पचाना काफी मुश्किल होता है और इसके सेवन से कुछ लोगों में एलर्जिक रिएक्शन हो सकता है। ऐसे में भीगे हुए अखरोट एलर्जी को दूर करने में आपकी मदद कर सकते हैं। अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद।